हेलो दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है nut और Bolt से आने वाले महत्वपूर्ण क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, इसके पहले हमने बात किया था कि Bolt आपके कितने प्रकार से होते हैं। अब हम बात करेंगे इस टॉपिक में Bolt से आने वाले बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन। जैसे कि आप सभी को पता है दोस्तों, आपके जो भी टेक लाइन है, जितने भी आपके क्षेत्र हैं, सब जगह nut और Bolt का प्रयोग किया जाता है। और लगभग आप कहीं भी इंटरव्यू में जाते हैं तो Bolt से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है और Bolt से जो जो क्वेश्चन पूछा जाता है इसके बारे में हम बात करेंगे। nut के बारे में बात कर लिए दोस्तों, अगर आपको वो वीडियो नहीं पता है तो आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं। तो आइए अब हम जानते हैं पहले क्वेश्चन के बारे में। दस महत्वपूर्ण क्वेश्चन अगर आप इसे तैयार कर लेते हैं दोस्तों, nut और Bolt से कभी भी आप नहीं फंसेंगे, यह मेरा चैलेंज है। पहला क्वेश्चन है, nut व Bolt के पेयर में मेल पार्ट क्या कहलाता है? जी हाँ दोस्तों, nut और Bolt के पेयर में जो मेल पार्ट होता है उसे हम किस नाम से जानते हैं? ऑप्शन ए है Bolt, बी है nut, सी है स्टड और ऑप्शन चार नंबर पे है जो है वह है कोई नहीं। तो आपका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह होगा आपका पहला सही आंसर हो जाएगा दोस्तों Bolt. जी हाँ दोस्तों, Bolt जो होता है मेल पार्ट होता है और nut जो होता है वो आपका फीमेल पार्ट होता है। तो आइए अब हम अगले क्वेश्चन पे बात कर लेते हैं। साथ ही दूसरे नंबर पे क्वेश्चन क्या है, वीडियो पे लास्ट तक बने रहे और आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपको कितने क्वेश्चन के आंसर पता थे। अगर आप इसे तैयार कर लेते हैं तो दोस्तों आप कभी भी नहीं भटकेंगे, यह मेरा जो है दावा है। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, Bolt सामान्यतः किस मटेरियल का बना होता है? दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, तो पहला नंबर पे ऑप्शन है कास्ट आयरन, दूसरा है हाई कार्बन स्टील, तीसरा है साथियों माइल्ड स्टील और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो सामान्य रूप से जिस मटेरियल का Bolt बना होता है दोस्तों वह आपका होता है ऑप्शन तीन नंबर माइल्ड स्टील। जी हाँ, माइल्ड स्टील का बना होता है। तो आइए अब हम अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है दोस्तों, यदि किसी Bolt की size M sixteen into fifteen है, फिफ्टी फाइव है तो इसके हेड का डायमीटर क्या होगा? जी हाँ दोस्तों, जो हेड का व्यास होगा साथियों वह क्या होगा? Bolt की साइज आपको दे रखी है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, और M sixteen into fifty five है। तो आपको हेड का व्यास पूछा है दोस्तों, तो क्या होगा आपका? तो जो दे रखा है दोस्तों, आ, दे रखा है पहला सोलह, दूसरा पचपन, तीसरा एक सौ दस और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो जो राइट आंसर होगा साथियों वह होगा आपका इनमें से कोई नहीं, क्योंकि हेड का व्यास पूछा है तो हेड का व्यास इसमें से नहीं है। तो आइए अब हम अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है साथियों, इनमें से कौन सा Bolt का एक प्रकार नहीं है? जी हाँ साथियों, इसमें से कौन सा Bolt है जिसका एक प्रकार नहीं है? ऑप्शन पहला है दोस्तों hexagonal head Bolt, दूसरा है hook Bolt, तीसरा है I bolt और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर चार का जो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा I bolt. जी हाँ साथियों, I bolt आपका नहीं होता है। जो I bolt होता है दोस्तों वह इस प्रकार का आपके E Y E eye bolt होता है। आँख जिसका मतलब आँख होता है वो वाला Bolt होता है, आई प्रकार का कोई भी Bolt नहीं होता है। तो आइए अब हम अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच। तो आपको इसी प्रकार से घुमा देगा, आप जो है गलत आंसर पर, पर क्लिक करके आ जाएंगे। अगला क्वेश्चन है साथियों क्वेश्चन नंबर पाँच, hexagonal head Bolt के हेड के ऊपरी कॉर्नर को कितने कोण पर चैम्फर किया जाता है? जो hexagonal head Bolt होता है उसके ऊपरी कॉर्नर पर कितने कोण पर चैम्फर किया जाता है, हमने आपको वीडियो बनाने से पहले जो है बता रखा है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका दूसरा, तीस अंश पर जो है चैम्फर किया जाता है, तीस कोण पे जो है वह चैम्फर किया जाता है। तो आइए अब हम अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर छः है, यदि किसी Bolt का व्यास डी है, जी हाँ साथियों कोई भी Bolt है जिसका व्यास क्या है डी है, तो इसके हेड की मोटाई होगी। जी हाँ, इसके प-, इसके बारे में हमने बता भी दिया है जब क्लास चल रही थी दोस्तों। तो अगर आपको वो वीडियो नहीं पत-, पता है तो आप आई ऊपर देख पा रहे हैं, आई स्क्रीन पर वहाँ पे देख सकते हैं, या अन्यथा आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, आई बटन में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह कौन होगा, पहले क्वेश्चन देख लेते हैं कौन कौन से है ऑप्शन में, zero point eight D, one point eight D, two point eight D और ऑप्शन नंबर चार पे है इनमें से कोई नहीं। तो हमने आपको इसके पहले जब Bolt का चैप्टर पढ़ा रहे थे तो आपको बताए थे राइट आंसर आपका पहला हो जाएगा दोस्तों जीरो पॉइंट एट डी होता है। अगर Bolt का व्यास डी है तो जो हेड की मोटाई होगी वह point zero point eight D होती है, अर्थात व्यास से हम जो है जीरो पॉइंट एट डी से गुणा कर देंगे तो आपके हेड की मोटाई आ जाएगी। तो आइए अब हम अगले क्वेश्चन से पर बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सात क्या है साथियों, क्वेश्चन नंबर सात है किस Bolt का प्रयोग छत पर सीट्स को फिट करने में किया जाता है। जी हाँ साथियों, कौन सा Bolt है जिसका प्रयोग हम छत में सीट्स को लगाने के लिए करते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पहला है I bolt, दूसरा है hook Bolt, तीसरा है square Bolt और आपका चौथा है साथियों इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा राइट आंसर होगा? राइट आंसर आपको पता होगा क्योंकि हमने आपको बता रखा है। तो राइट आंसर आपका जो है वह हो जाएगा साथियों कौन सा राइट आंसर आपका hook Bolt हो जाएगा। जी हाँ साथियों, hook Bolt में हम क्या करते हैं, सीट को लगाकर लटका देते हैं। आइए अब हम अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर आठ, किसी Bolt में हेड के नीचे स्क्वायर नेक बनाने का क्या उद्देश्य होता है? जी हाँ साथियों, किसी Bolt के जो हेड के नीचे हम स्क्वायर नेक बनाते हैं उसका क्या उद्देश्य होता है? ऑप्शन पहला है साथियों Bolt की लंबाई बढ़ाना, दूसरा है Bolt को कसते खोलते समय घूमने से रोकना, तीसरा है उपरोक्त दोनों, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर होगा, हम जब आपको चैप्टर पढ़ा रहे थे तो बताए थे Bolt को कसते और खोलते समय क्या करना, घूमने से रोकने के लिए हम square nut को बना देते हैं ताकि खोलते समय जो है या कसते समय हमें आसानी रहे। क्वेश्चन नंबर नौ पे बात कर लेते हैं साथियों। क्वेश्चन नंबर नौ है, किस Bolt का प्रयोग मशीन के उठाने में किया जाता है? जी हाँ साथियों, कौन से Bolt का मशीन प्रयोग हम जो है मशीनों को उठाने में करते हैं? ऑप्शन ए है I Bolt, बी है hook Bolt, सी है square Bolt और आपका ऑप्शन डी है या चार नंबर पे ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर जो हो जाएगा साथियों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन पहला I Bolt. जी हाँ साथियों, इसके पहले जो आई दिया था वह इस प्रकार का I Bolt दिया था, तो जो कि इस प्रकार का I Bolt नहीं होता है, तो I hope आपको वह समझ में आ गया होगा। तो राइट आंसर I hope हो जाएगा पहला। किसी भी मशीन को उठाने के लिए हम I Bolt का प्रयोग कर देते हैं। तो अगर आपने हमारा Bolt का वीडियो देख रखा होगा तो आपको सारे क्वेश्चन के आंसर पता होंगे, और आप फिर भी क्वेश्चन का आंसर कितने पते थे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। क्वेश्चन नंबर दस है दोस्तों, किस Bolt के हेड को स्पैनर द्वारा नहीं पकड़ा जा सकता? ऑप्शन ए है square Bolt, बी है hexagonal Bolt, सी है कप Bolt और ऑप्शन नंबर चार है इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर जो होगा साथियों वह जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन कप Bolt. जी हाँ साथियों, कप Bolt को हम हेड को जो है स्पैनर द्वारा नहीं पकड़।